Hello guys, this is NAVNEET MAHANT. आज हम डिस्कस करने वाले हैं ORDER HEMIPTERA के बारे में। ORDER HEMIPTERA कृषि के क्षेत्र में बहुत ही अधिक महत्व रखने वाला ऑर्डर है। हेमी शब्द का अर्थ होता है हाफ अर्थात आधा, तथा टेरोन शब्द का अर्थ होता है पंख। अर्थात इस ऑर्डर के अंतर्गत जो आने वाले कीट होते हैं उनकी अग्र जोड़ी जो पंख होता है वो हेमीलाइटर टाइप का होता है। इस ऑर्डर के अंतर्गत bugs, mealybugs, plant hoppers, aphids, jassids, white fly इत्यादि कीट आते हैं। गाइस, ORDER HEMIPTERA के अंतर्गत आने वाले जो कीट होते हैं उनका कृषि के क्षेत्र में विशेष महत्व होता है। ये पौधों के कोमल भागों से उनका रस चूसते हैं और कुछ कीट जो होते हैं वो परभक्षी अथवा बाह्य परजीवी के रूप में हो सकते हैं। ये छोटे आकार के कीट होते हैं जिनका शरीर कोमल तथा अंडाकार होता है। इनका सिर पश्चोन्मुखी या अधोन्मुखी प्रकार का हो सकता है। इनका संयुक्त नेत्र पूर्ण विकसित होता है, परंतु जो परजीवी होते हैं या परजीवी प्रकार के जो कीट होते हैं उनमें संयुक्त नेत्र नहीं पाए जाते। इनका जो मुखांग होता है वो चुभाने एवं चूसने वाला होता है और इनमें पंख हेमिलेटर प्रकार का होता है और इनमें सरसाई नहीं पाए जाते। इनमें रूपांतरण भी अपूर्ण रूपांतरण या साधारण रूपांतरण पाया जाता है। गाइस, ORDER HEMIPTERA को दो सब ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, और सब ORDER होमोप्टेरा तथा हेटेरोप्टेरा। होमोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं aphid, jassid, white fly, plant hoppers, leaf hoppers etcetera. तथा हेटेरोप्टेरा सब ऑर्डर के अंतर्गत आने वाले कीट हैं बग्स। जितने भी टाइप के ट्रू बग्स होते हैं वो सब ORDER हेटेरोप्टेरा के अंतर्गत आते हैं। गाइस, अब हम बात करते हैं ऑर्डर सब ORDER हेटेरोप्टेरा की। तो सब ORDER हेटेरोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट जो होते हैं बग्स, इनके एंटीनी लंबा तथा धागाकार होता है और इनकी जो टारसाई होती है वो दो से तीन सेगमेंटेड तक हो सकती है। गाइस, अब हम बात करते हैं सब ORDER हेटेरोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कुछ फैमिलीज़ की। तो इस जिसमें पहला फैमिली है फैमिली पेंटेटोमिडी, जिसका एग्जाम्पल है सील्ड बग या स्टिंग बग। इनका जो एंटीनी होता है वो पांच खंड का होता है तथा इनका स्केटुलम अर्थात जो मेसोनोटम होता है, मेसोनोटम का अग्रभाग तिकोने आकार का होता है जो कवच के समान संरचना बनाता है। ये कीट एक विशेष प्रकार के गंध छोड़ते हैं तथा इस कुल के जो कीट होते हैं, इस कुल के सदस्य होते हैं वो शाकाहारी होते हैं तथा कुछ परभक्षी भी होते हैं।
जो अगला फैमिली है, अगला कुल है, वो है कोरिडी। गाइस, कोरिडी जो फैमिली है, इसके सदस्य सूक्ष्म से लेकर मध्यम आकार के हो सकते हैं। इनका शरीर अंडाकार, लंबा तथा सकरा होता है। ये विशेष प्रकार के तीक्ष्ण गंध छोड़ते हैं और इनके पैर काफ़ी लंबे होते हैं। उदाहरण के लिए धान का गंधी बग या फिर दलहनी फसलों का पोड बग। अगला जो फैमिली है वो है सिमिसिडी। गाइस, सिमिसिडी फैमिली के अंतर्गत आने वाले जो कीट होते हैं, इनका शरीर चपटा होता है और ये हल्के लाल रंग के होते हैं। ये पशुओं तथा पक्षियों के बाह्य परजीवी के रूप में होते हैं। ये कीट दीवार की दरारों या फर्नीचर्स की दरारों इत्यादि में छिपे होते हैं, जैसे उदाहरण के लिए खटमल। अगला जो फैमिली है वो है family Pyrocoridae. Guys, family Pyrocoridae के अंतर्गत जो आने वाले कीट होते हैं आ, वो लंबे तथा अंडाकार होते हैं। इनके शरीर जो होते हैं वो चटकदार लाल अथवा काले रंग के हो सकते हैं। इनके द्वारा जो प्लांट डैमेज किए जाते हैं या इनके द्वारा डैमेज किए गए जो प्लांट पार्ट्स होते हैं उसमें फंगल इन्फेक्शन बहुत जल्दी तथा बहुत अधिक मात्रा में होता है। उदाहरण के लिए रेड कॉटन बग या फिर कॉटन स्टेनर उसी को कहते हैं। गाइस, अगला जो फैमिली है वो है लाइगिडी। गाइस, इस कुल के सदस्यों का आकार चार से बीस एम एम तक हो सकता है। ये कई फसल कई फसल उत्पाद को हानि पहुंचाते हैं, जैसे डस्की कॉटन बग या फिर चिंच बग या सीड बग। ये जो होते हैं ये कई प्रकार के फसलों को या फसल उत्पाद को नुकसान पहुंचा सकते हैं। गाइस, अब हम बात करते हैं सब ORDER HEMIPTERA की। तो सब ORDER HEMIPTERA के अंतर्गत जो आने वाले कीट हैं वो है प्लांट हॉपर्स या फिर एफिड या जैसिड इत्यादि। इस ऑर्डर के अंतर्गत आने वाले जो कीट होते हैं इनके एंटीनी छोटे तथा शूकाकार होते हैं। इनके पंख झिल्लीदार होते हैं तथा इनमें इनमें भी सरसाई नहीं पाए जाते। गाइस, नेक्स्ट फैमिली है फैमिली डेल्फेसिडी। इस कुल के अंतर्गत आने वाले जो कीट होते हैं वह वो काफ़ी छोटे आकार के होते हैं। अधिकांशतः ये पंखहीन होते हैं। इनमें पॉलीमॉर्फिज्म पाया जाता है, अर्थात इसमें पंखी पंखयुक्त तथा अपंखीय दोनों ही कीट पाए जाते हैं। दोनों प्रकार के सदस्य होने के कारण ही इनको पॉलीमॉर्फिक कहा जाता है। इस कुल के अंतर्गत आने वाले कीट हैं प्लांट हॉपर्स, जैसे कि ब्राउन प्लांट हॉपर या फिर white backed plant hopper. Next family is family Cicadellidae. Guys, family Cicadellidae को जैसिडी के नाम से भी जाना जाता है। इस कुल के सदस्यों का शरीर तिकोने आकार का होता है। इनका रंग चटकदार चमकीला होता है और पिछली जोड़ी जो टिबिया होती है उसमें दो कतार में कांटे के समान संरचना पाई जाती है। उदाहरण के लिए ग्रीन लीफ हॉपर, जिसको हम हरा फुदका के नाम से जानते हैं, या फिर जैसिड्स। अगला फैमिली है फैमिली लेफोपिडी। लेफोपिडी को फलगोरिडी के नाम से भी जाना जाता है। इस कुल के सदस्यों का सिर चोंच के समान संरचना बनाता है। इनकी पिछली जोड़ी जो टांगे होती हैं, पिछले जोड़ी पैर होते हैं, उनके ट्रोकेंटर पीछे की तरफ मुड़ा हुआ होता है। उदाहरण के लिए शुगर केन का pyrilla. Next family is family Aleurodidae. Guys, इस कुल के सदस्य बहुत ही छोटे, लगभग एक से तीन एम एम लंबे होते हैं। इनका शरीर तथा पंख सफ़ेद पाउडर के समान संरचना से ढके हुए होते हैं। इस कुल के जो कीट होते हैं अपने इमेच्योर स्टेज में हनी ड्यू सिक्रेट करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए वाइट फ्लाई। ये कीट कई प्रकार के वायरल डिसीज को फैलाने का भी काम करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं येलो वेन मोज़ेक को। येलो वेन मोज़ेक जो बीमारी है उसको फैलाने का मुख्य कारक वाइट फ्लाई ही होता है, सफ़ेद मक्खी। Guys, next family is family Aphididae. इनका इस कुल के जो सदस्य होते हैं इनका शरीर पियर्स के आकार का होता है। ये भी काफ़ी छोटे आकार के जीव होते हैं। इनके उदर के पांचवें अथवा छठे खंड के ऊपरी हिस्से पर क्रोनिकल्स पाए जाते हैं। आ, और इनकी जो क्रोनिकल्स होती है ये इस कुल की विशेष पहचान होती है, जिसके माध्यम से ये वैक्स के समान, मोम के समान कुछ पदार्थ का सिक्रेशन करते हैं। ये कीट अपने पूरे जीवन काल में हनी ड्यू सिक्रेट करते हैं, एक्सक्रीटा के रूप में हनी ड्यू सिक्रेट करते हैं, जो कि पौधों में शूटी मोल्ड फंगस को बढ़ाने का कारक होता है और हनी ड्यू के कारण ही चींटी भी पौधों की तरफ आकर्षित होते हैं। ये कीट कई प्रकार की बीमारियों के वाहक हो सकते हैं, जैसे उदाहरण के लिए है एफिड।
कॉटन एफिड, एपिस गोसिपी या फिर वेजिटेबल एफिड, माइजस पर्सिकी, ये सारे के सारे फैमिली एफिडिडी के सदस्य होते हैं। Next family is family Coccidae. Guys, इस कुल के सदस्य जो है छोटे आकार के होते हैं। इन आ, इनकी जो पिछली जोड़ी पंख होती है हाल्टर्स के रूप में मॉडिफाइड होते हैं, इस कारण ये उड़ने में असमर्थ होते हैं। इस कुल के मादा कीटों जो मादा कीट होते हैं वे पंखहीन होते हैं, इनमें पंख नहीं पाए जाते। जैसे उदाहरण के लिए है scale insects. Then last one, last order is sorry last family is family Pseudococcidae. इस कुल के जो सदस्य होते हैं, इस फैमिली के सदस्य होते हैं, इनका शरीर अंडाकार होता है जो कि सफ़ेद मोम या पाउडर के समान संरचना से या पाउडर के समान कुछ पदार्थ होता है उससे ढके हुए होते हैं। ये, ये कीट पूर्ण रूप से पंखहीन होते हैं। इस कीट, इस कुल के अंतर्गत आने वाले कीट हैं मिलीबग्स, जैसे पपाया मिलीबग्स या कोकोनट मिलीबग या फिर अन्य प्रकार के जो फल वाले पौधे होते हैं, लगभग हर प्रकार के फल वाले पौधे में मिलीबग पाए जाते हैं। गाइस, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.